दो जंक्शंस बन गए। इन्हीं जंक्शंस को thermocouple या इस अरेंजमेंट को ही thermocouple कहते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे कि SEEBECK EFFECT क्या होता है। तो जब आप इस thermocouple के दो जंक्शंस में से एक, जैसे जंक्शन ए और बी है, तो हम मान लेते हैं कि हमने जंक्शन ए को एक हॉट कंटेनर यानी हायर टेम्परेचर पर रख दिया, जबकि जंक्शन बी को हमने कोल्ड कंटेनर या लोअर टेम्परेचर कांटेक्ट में रख दिया। सो, जब दो मेटल से बनने वाले thermocouple के जो दो जंक्शंस हैं वो अलग-अलग टेम्परेचर्स पे रखे जाते हैं तो उनमें टेम्परेचर डिफरेंस जनरेट हो जाता है और इसी की वजह से इनमें इस जंक्शन के थ्रू या एक एंड से दूसरे, एक जंक्शन से दूसरे जंक्शन की तरफ करंट का।